BJP नेता सुरजीत सिंह ज्याणी ने MH ONE PRIME से खास बातचीत की है। इस दौरान उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने प्रपोजल भेज दिया है, अब किसानों को मीटिंग का दिन तय करना है। प्रधानमंत्री बार-बार अपील कर चुके हैं कि ये कानून किसानों के हित में है और किसानों से हर तरह का संवाद करने के लिए सरकार तैयार है। उम्मीद की जानी चाहिए कि जल्द समाधान निकलेगा।
पंजाब के पूर्व कैबिनेट मंत्री सुरजीत ज्याणी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, अपडेट हर कोई जानना चाह रहा था कि आगे क्या, एक लेटर गया है, क्या कुछ उसके अंदर की जो बातें हैं उसका, उसको कैसे समझा जाए?
बात है, आठ तारीख की मीटिंग हुई थी अमित शाह जी के साथ। उसके बाद एक प्रपोजल जो भेजी गई थी किसान जत्थेबंदियों के पास, और प्रपोजल में वो था जो इन्होंने डिमांड की थी वो हल करके भेजा था भी ये आपकी बातें जो आपने कही है और इस इस तरह से हल है। उस उन्होंने उस प्रपोजल को रिफ्यूज़ करते हुए एक ही बात कही थी कि यस और नो, हमें और कुछ नहीं चाहिए, यस और नो। जब यस और नो जिस बात पे आ जाती है तो फिर महत्व नहीं रह जाता मीटिंग का और किसी बात का, तो मीटिंग वो रुक गई। अब किसान जत्थेबंदियों ने अपना बड़ा जिगरा कर लिए, कह करते हुए बोला है कि हम यस और नो से आगे बढ़ेंगे। और ये मीडिया राय से सबको पता चलता है, आपके राय माध्यम से चलता है, बाकी तो क्या है। तो उससे पता चला है तो सरकार ने एक पत्र भेजा है इनको, रात को भेजा है, उसमें ये लिखा है कि किसान जत्थेबंदियों के भी ये प्रपोजल थी और आपने ये इसमें ये लिखा, और आप जब कब चाह रहे हो मीटिंग, आप हमें बताओ, जिस टाइम चाहते हो उस टाइम हम मीटिंग कर लेंगे। तब जत्थेबंदियों ने अपनी मीटिंग करनी है और उन्होंने टाइम बताना है, वो जत्थेबंदियों की मर्जी है, वो आज बता दे कल बता दे, जो टाइम बताएंगे उस टाइम में सरकार ने अपनी बंदोबस्त करके जिस प्रकार से पहले जिस स्वरूप में मीटिंग होती थी उसी स्वरूप में मीटिंग हो जाएगी और वहाँ अपनी अपनी बातें रखी जाएगी और उम्मीद आस है कि हल होगा।
नहीं, लेकिन सर जब बात ही ठीक है, सरकार ने प्रपोजल दे दिया है कि ठीक है आइए बातचीत के लिए विज्ञान भवन में बात करेंगे, लेकिन वो कह रहे हैं कि बार बार उन्हीं टॉपिक पे बात करके करें क्या, जब विषय है कि बिल वापस लो, कानून वापस लो।
वो तो सरकार ने बोल दिया, कह दिया, बार बार कह दिया कि बिल वापस हम नहीं कर सकते। अगर ये सोचो आप कि हमें कोई आकड़ है या नखरा है या हम किसी को नीचा दिखाने की सोचते हुए वापस नहीं कर रहे, ये बात नहीं है। इसमें देश के प्रधानमंत्री जी ने हाथ जोड़ के बोल दिया किसानों से कि मैं किसानों के साथ हूं, जब मर्जी किसान मेरे से भी बात करना चाहे तो वो कर सकते हैं और मीटिंग में बात करें और किसानों के हित की बात करेंगे, हमारे में वो बात नहीं है। बिल वापस ना लेना एक सरकार की किसी प्रकार मजबूरी हो सकती है और मजबूरी है भी, और वो सरकार किसान जत्थेबंदियों को पता है। देखो ये सरकार कोई और नहीं होती, ये सरकार हिंदुस्तान की है, हिंदुस्तान के लोगों की, आम आवाम की है और आम आवाम सरकार का है। कोई सरकार ऊपर से नहीं और कोई राज तिलक सरकार में नहीं होता है। सरकार में किसी प्रकार का नखरा नहीं होता है। और सरकार, सेंटर सरकार की आस ये है कि किसानों का भला होना चाहिए, इसीलिए ये तो बिल लेके आए हैं। अच्छा सोच के भी किसानों का इसमें भला होगा, किसानों की आमदन बढ़ेगी और किसान जो फसल का जो रूटीन है, जो हम हर बार बीजते हैं, उनकी फसल की चक्रवर्ती कह दे, फसल का वो उल्टा वो मतलब फसल बीजी जाएगी।
तो फसल का बदलाव भी इसमें है, सब कुछ इसमें है, अच्छे के लिए बनाया है। और जत्थेबंदियों में इसमें विरोध हो गया, किसान में जाके कोई बात हो गई तो सरकार कह रही है ठीक है, हमने तो आपका ये फसल आमदन किसान की दुगनी करनी है इसलिए किया है। अगर आप वो पुराने सिस्टम में हम चलते हैं तो कैसे भला होगा? देश आगे लेके जाना है तो हमें शोध करनी पड़ेगी, बदलाव लाना पड़ेगा सिस्टम में, हमें आगे बढ़ने के लिए करना पड़ेगा।
लेकिन एक महीना होने को आया ना सर, तो सवाल ये है कि जो जो डेडलॉक टूटना चाहिए था या जो डाउट दूर होने चाहिए थे वो हो नहीं पाए, वजह क्या रही?
नहीं, वजह तो वजह तो यही ना, सरकार ने सरकार ने बिल बना दिया, कानून बना दिया, कानून बना दिया, किसानों में इसमें रोष हो गया। रोष किस वजह से हो गया? जो वजह थी, आठ दस पॉइंट थे, वो किसान ने, सरकार ने हल कर दिया, तो अब किसानों को इस चीज़ पर मान जाना चाहिए। और मैं तो ये कहता हूँ आपके माध्यम से, किसानों का इसमें भी भला होने वाला नहीं है जो हम लेके करा रहे हैं। अगर जत्थेबंदियां आज किसानों में एक रोष है तो किसान एक अच्छी मांग करे और सरकार के लिए कोई ऐसी बात नहीं, हम अच्छी तरह से डिमांड वहाँ रखें। मेरी प्रार्थना है जत्थेबंदियों से कि आप एक अच्छी बात रखो। किसान सब कुछ कर सकता है। किसान को अगर पंजाब के किसान को, अगर हिंदुस्तान के किसान को अगर किसी ने मारा है तो ब्याज ने मारा है, ब्याज से किसान मरा है। और ये ब्याज जो है आज किसान जत्थेबंदियों की सरकार से वो ब्याज छुड़ा ले, ब्याज बिल्कुल माफ करा ले, और किसान पे जिस पे कर्जा अगर पाँच लाख का कर्जा है तो उसकी किस्त बंधवा ले, तो बैंक का भी भला हो जाएगा, किसान का भी भला हो जाएगा। और किसान अपनी किस्तों से जितनी किस्तें चाहे उतनी कर दो, दस किस्तों में कर दो, पाँच में कर दो, तो किसान का भला हो जाएगा। जब किसान कर्जे में से निकल जाएगा तो किसान खुशहाल हो जाएगा। बाकी किसान के पास सब सिस्टम है, वो एक बार जैसे कोई <clears throat> मशीनरी हो, ट्रैक्टर हो, कोई फंस जाता है, जो उसे निकालेंगे नहीं तो फंसा रहेगा, उसे खींच के एक बार निकाल दे तो वो काम लग जाता है। तो हमें तो कर्जे से खींच के बाहर निकाले सरकार, और जत्थेबंदियां इस बात की बात करे, प्रार्थना अड़ी ना करे, जिद ना करे, बिल की बात ना करे, ये बातें रखें। हमारे इरिगेशन पानी की जो है सिस्टम को सही कराए। वो किसानों की जो बात करने वाली वो तो करते नहीं है, और जिद में आके बात किसानों का उल्टा नुकसान है, फायदा नहीं है। किसानों के फायदे के लिए बात करनी चाहिए।
ठीक है, तो ज्याणी साहब कह रहे हैं किसानों के फायदे की बात यहाँ पर होनी चाहिए और प्रपोजल के बाद उम्मीद कर रहे हैं कि अब समाधान निकलेगा। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ Varun Goyal, MH one prime, Delhi.